अगर आपके D9 चार्ट में बृहस्पति नाइन्थ हाउस में स्थित है तो ये वीडियो देखना आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। नाइन्थ हाउस का Navamsha का बृहस्पति ये बताता है कि आपका मैरिज होने के पश्चात आपको बहुत तेज़ी से भाग्य वृद्धि देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ आपका कैरियर, आपकी एजुकेशन, आपकी संतान को लेकर जो भी आपकी चिंताएं हैं वो सारी दूर होंगी। यहाँ बृहस्पति आपको मैक्सिमम सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे। इसके साथ साथ ऐसा बृहस्पति आपके इन-लॉज से तो आपको लाभ करवाता ही करवाता है, आपकी खुद की फैमिली से भी आपको बेहतरीन सपोर्ट मिलता है। अब नाइन्थ हाउस में बृहस्पति है तो ऐसे जातक ज़्यादातर आध्यात्मिक यात्राएं करते हैं विवाह होने के पश्चात, और आपका जो जीवन साथी आता है वो आपके जीवन में आध्यात्मिक विकास लेकर आता है, कुछ ना कुछ नया नॉलेज लेकर आता है। वो कोई आपको ऐसी एडवाइस दे सकता है जैसे कि आप कोई उच्च शिक्षा वगैरह ग्रहण करें, विदेश यात्रा करें, इवन विदेश में सेटल हों अपनी उच्च शिक्षा को लेकर, या फिर आप अपने कामकाज की वजह से विदेश में सेटल हों, या कोई लंबी दूरी की यात्रा करें। इसके साथ साथ आप किसी दूसरे स्टेट में भी सेटल हो सकते हैं। ऐसा बृहस्पति आपको काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रखेगा आपके माइंड के द्वारा। तो ऐसे में कोई ना कोई ज्ञान की बात आप सीखते हुए नजर आएंगे। आप आगे चलकर कुछ समय पश्चात, जैसे पाँच वर्ष बाद, दस वर्ष बाद, विवाह के पश्चात बहुत ज़्यादा एक आध्यात्मिक व्यक्ति के रूप में पहचाने जा सकते हैं। आप बहुत बड़े कोई आध्यात्मिक वक्ता बन सकते हैं। ऐसा जो आपका जीवन साथी आएगा उनको काफ़ी आध्यात्मिक नॉलेज हो सकता है और उस नॉलेज की वजह से आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आएगा। इसके साथ साथ आपको भोग विलास वगैरह में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहेगा, बहुत ज़्यादा भौतिकवादी जीवन जीने में भी कोई खास इंटरेस्ट नहीं रहेगा। लेकिन जीवन में ऐसे काम आप बहुत करेंगे, जैसे आपने कहीं मंदिर बनवा दिया, कहीं कोई और सामाजिक कल्याण का कोई कार्य करवा दिया, किसी को सपोर्ट कर दिया, किसी गरीब की मदद कर दी, या आप ज़्यादा से ज़्यादा धार्मिक कार्यों में कहीं ना कहीं एक्टिव रहेंगे, कहीं आपने कोई भंडारा करवा दिया, ये सब। तो जो बृहस्पति है यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा नैतिक आचरण करने के लिए भी आपको प्रेरित करता है, आपके कैरेक्टर को एक अलग तरीके से वो उभारता है। इसके साथ साथ ऐसा बृहस्पति आपको काफ़ी ज़्यादा नेम फेम दे सकता है। अपने जहाँ आपका जन्म हुआ वहाँ नहीं, लेकिन अलग-अलग जो दूसरे स्टेट्स हैं या आप कहीं अगर विदेश में रहते हैं तो वहाँ पर आपकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा हो सकती है। इसके अलावा अगर हम बृहस्पति की इस प्लेसमेंट के हिसाब से ओल्ड एज का अगर विचार करें तो ऐसा जातक आगे चलकर एक बहुत ही बड़ा आध्यात्मिक नेता बन सकता है, वो दूसरे लोगों को काफ़ी तेज़ी से लीड कर सकता है। तो ऐसे में आध्यात्मिक लीडर भी ऐसा बृहस्पति आपको बना सकता है। अगर बृहस्पति यहाँ अच्छी स्थिति में नहीं है तो आप जो भी रीति रिवाज हैं, जो भी धार्मिक विचार हैं, उनके अगेंस्ट कभी-कभी कोई बात ऐसी बोल सकते हैं जो बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती है, बहुत ज़्यादा गलत हो सकती है।
इसकी वजह से आपकी छवि पर भी प्रभाव जरूर पड़ेगा। बृहस्पति के यहाँ स्थित होते हुए आप काफ़ी ज़्यादा पूजा पाठ, साधना वगैरह, सिद्धि वगैरह करने में रुचि रखेंगे। इसके साथ साथ आप जीवन भर कुछ ना कुछ नया सीखते रहेंगे, कोई ना कोई प्रकार का ज्ञान हमेशा ही ग्रहण करते रहेंगे। बृहस्पति यहाँ स्थित है तो आप अपनी यात्राओं के माध्यम से भी बहुत सारे अनुभव प्राप्त करेंगे और उन अनुभवों से कोई ना कोई नया ज्ञान की बात या कुछ ना कुछ ऐसा सीखेंगे। बृहस्पति यहाँ स्थित है तो मैक्सिमम आपकी संभावना यह है कि स्टार्टिंग में जैसे ही आपका मैरिज होगा उसके तुरंत बाद आप अपनी उच्च शिक्षा पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करते हुए नजर आ सकते हैं। बृहस्पति के यहाँ स्थित होते हुए वास्तव में आपके लिए लक काफ़ी ज़्यादा फेवर करेगा अगर आप ये सारे के सारे काम करते हैं। इसके साथ साथ आप कोई ऐसी एनजीओ वगैरह से या कोई ऐसी संस्था से जुड़ सकते हैं जो सामाजिक कल्याण के लिए काम कर रहे हो। इसके साथ साथ आपका जो जीवन साथी होगा वो आपको आध्यात्मिक या धार्मिक मामलों में कोई ना कोई एडवाइस हमेशा ही देता रहेगा। तो आप एक बहुत अच्छा जीवन स्तर रखेंगे अपनी लाइफ में और जीवन में यात्राएं काफ़ी ज़्यादा करते रहेंगे। इसके साथ साथ आप फिजिकली और मेंटली काफ़ी एक्टिव रहेंगे और आपको धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करना या इसी प्रकार के कुछ अन्य पुस्तकों का अध्ययन करना, ये सब में भी बहुत ज़्यादा रुचि रहने वाली है। तो आप अलग तरीके से अपने आप को उभार सकते हैं मैरिज होने के पश्चात। अब यहाँ बृहस्पति स्थित है तो हमेशा ज्ञान की प्रधानता आपके जीवन में रहेगी और फिर आपका जो कैरियर है वो भी कुछ इसी प्रकार का हो सकता है कि आप या तो किसी को कोई एडवाइस दे रहे हैं या लोग आपके विचारों के माध्यम से फ़ायदा उठा रहे हैं। और आप कभी-कभी ऐसे काम भी करेंगे जहां पर आप कोई पैसा सामने वाले व्यक्ति से नहीं लेंगे, बल्कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपना ज्ञान प्रोवाइड करेंगे दूसरों को या अपने प्रवचन दूसरों को देंगे। तो यहाँ बृहस्पति बहुत ही अच्छे से आपकी लाइफ में चेंजेस लेकर आते हैं।